वेल्कम टु मैं चैनल तो आज हम एक नया प्लेलिस स्टार्ट करने जा रहे हैं जो की डेटा स्ट्रेश्चर डेजाइन बेस जो क्वेश्चन्स होते हैं यह काफी इंपॉर्टन क्वेश्चन होते हैं यह पूच्छे जाते हैं जनरली अच्छे-चे कंपनीज में ठीक है तो तो क्वेश्चन आपसे क्या कहना चाहरा है वो मैं समझाओंगा उससे पहले देख लाए थे कौन-कौन से कंपनीज ने पूच्छा है एमज़न ट्विटर ब्लूमबर्ग माइक्रसॉफ फेस्बुक उबर गूगल ठीक है काफी कंपनीज ने पूचा है क्वेश्चन अच् ठीक है जिसमें इंसर्ट इंसर्ट को मैं आई से रिप्रेजन करूंगा और रिमूव और गेट रांडम जी आर्मानलों इसको ठीक है यह तीनों ऑपरेशन ना यह तीनों ऑपरेशन ओवन एवरेज टाइम में होना चाहिए तो यहां पर एक इंपुट दे रखा है कि इंसर ठीक है अब इसने इंसर्ट किया वन को ठीक है तो ट्रू आ गया क्योंकि व Russians नहीं था अभी हमारे रंडमा कि नहीं सेट मैं रडमाइज सेट को उसके बाद है insert 2 इसमें 2 नहीं है तो 2 एड कर दिया और return true कर दिया तो इसके बाद है get random get random मतलब equal probability होने चाहिए कोई भी number आने की ठीक है तो यहां पर 1 और 2 होगा है तो कोई भी randomly कोई number आजाएगा यहां पर आगया 2 ठीक है अब आते है remove पर remove 1 1 को remove करने कर रहा है run 1 इसमें present है yes present है तो इसको हमने remove कर दिया इसलिए यहां true return किया है नहीं होता तो false return करते है उसके बाद बोलता है insert 2 तो 2 तो already है तो insert करनी ज़रूरत नहीं है इसलिए तो false return किया है उसके बाद है get random एक ही number है वही number return हो गया ठीक है तो यहीं आपको एक ऐस तो अब देखते हैं कि कैसे solve करेंगे इसको यह तो मुझे पता है कि सबसे पहला परोच जो हमारे मन में आता है वो तो वेक्टर ही आता है कि एक वेक्टर ले लेंगे ठीक है उसमें insert करते चलेंगे जैसे माल लो अभी 1 को insert करने बोला है ना ठीक है 1 को insert कर दिया मैं उसके वाद, रिमूव2 करने बोला है, तो 2 यहाँ प्रेजेंट है नहीं, तो 2 प्रेजेंट नहीं है, तो इंसर्शन हो जाएगा O-1 में, आपको डायरिमूव करने से पहले, चेक भी तो करना पड़ता न, वो ऐलमेंट है कि नहीं, आप इस वेक्टर में उस इस वेक्टर में जब रिमूफ करने के लिए टु को ढूणडोगे तो को अ पता न इस तो आपके पास ईंडेक्स होता है यहां पर हमारे पास इंडेक्स है ही नहाँ गटारेक्क बोल लिए रही। करके देखो ठोको पहले सर्च करना पढ़ेगा इसमें इतरेट करेंगे तो पर देख यूँ हमारे सक् périodes Delhi के दो मिसिंग का वो जिंट रख देथा हूं अमारे पास एंडेक्स नहीं है इंडेक्स नहीं है ते का इसलिए ओवन टाइरेक्ट चेक कर लेते कि अच्छा तू का अगर इंडेक्स बता होता तो डारेक्ट चेक कर लेते हैं तो यह वेक्टर से तो सॉल्व नहीं होगा लेकिन अपने एक छीज ध्यान दिया कि अच्छा हाँ चलो आगे बढ़ते हैं माल लेते हैं ओवन टाइम से बना दिया तो तू को माल लेते हैं यहां पर तू नहीं था तो तू हमने कुछ नहीं किया ठीक है अब आते हैं इंसर्ट पर फिर से इंसर्ट था इंसर्ट तो पुश कर दिया ओवन टाइम में तू को इ तो 0 और 1 के बीच में कोई भी number आ सकता है तो वो कोई भी number आ गया और उसका वो index कोई भी number आ गया स्कुरेज एन इंडेक्स ट्रीट करके उस index में जो भी number वो भेज़ देंगे जीरो कमें 1 है ना मैं क्या बोल रहा हूं कि माल लेते हैं यह आपका एक अरे है जिसमें ऐसे 3 number है 0 1 2 3 number है इसका size कुई 3 है तो rand percentile अगर 3 करोगए तो random कोई भी क्या number आ सकता है? या तो 0 आ सकता है या तो 1 आ सकता है या तो 2 आ सकता है तो कोई भी number आ या jak इन 3 नो में से कोई भी आ जाए उस index का number भेज देगे तो गेट random तो हमारा O1 है। यहाँ पर रिमुवल इस अ ओवन प्रॉसस तो रिमुवल में क्यू दिखकता रही थी क्योंकि आपके पास इंडेक्स नहीं था। आप अप भूंडी नहीं पा रहे थे वह नमबर है भी कि नहीं और वह नमबर कहां पर रहे वह भी आपको नहीं पता। आपको डायरेक्ट नंबर दे दिया बोला भाई रिमूव करके देखो आप वेक्टर में कैसे रिमूव करोगा आपको तो इट्रेट करना पड़ेगा ठीक है अब माल लेते हैं यहां पर 6 7 8 ऐसे नंबर दा माल लेते हैं 2 को चलो आपने ओवन करके 2 को रिमूव कर लिया अब इंसर्शन इस फवाइन yen जो हमारा रिमूवल वो ऊफ एन में लग रहा है और क्यू लगा जया कम थी हमारे पास इंडैक्स नहीं था Intellång नहीं था घुढ rif कॉछ यह जो कम थी इसको पूरी कैसे कर सकते हैं हम उस number का index store कर सकते हैं न कहीं पर हम उस number का index το तो ठीक है vector तो रखेंगे बढळ हम एक map रख लेंगे जिसमें हम क्या रखेंगे index रख लेंगे स्वरी एक number का उस number का index store कर लेंगे कि वो number किस index पर है ठीक है यहां तक क्लियर है तो आप देख रहें आप जो डेटा से डिजाइन करोगे वो इन दोनों का कॉंबिनेशन होगा देखो मैं बार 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 बोल रहा हूं आपको पता होना चाहिए कि कैसे हम वेक्टर और मैप में आए ठीक है मैंने देखा वेक्टर में ओवन गेट हरे करना तो सही था लेकिं रिमूवल में दिक्कत हुरही थी ठीक है तो वेक्टर से में खुष्त होता बथेजिए नगउसर कर सकते लो कि देखो इस तरह आयं यही होथा इंट्यूशन है न आपको पता होना चाहिए कि आप मैशन मैं क्या थैक्टर और मैं क्यू पता देता कि vector map use करो तो it wouldn't help you much आपको रास्ता पूरा पता होना चाहिए कि आप यहां से start कि आपने यहां पर गएं फिर यहां पर आएं ठीक है तो देखते हैं vector of map use करके कैसे solve कर सकते हैं इस question को ठीक है तो देखते हैं यहां पर यह हमारा input था ठीक है यहां पर input है इन्पुट में क्या क्या है insert one remove two insert two get random remove one insert two get random ठीक है यह पहला input है लीटकुट का अब देखते हैं कि कैसे हम solve करेंगे ठीक है अभी देखो हमने vector और map तो ले लिया यहां पर अब हमें यह अभी तो vector का size 0 है यहां तक clear है ठीक है अब आतें insert one में ठीक है insert one में तो पहले तो यह रॉन हम शॉपन कर लेते कि भाई one जो है कहीं हमने पहले insert तो नहीं कर रखा है ठीक है one हमने पहले इंसेर्ट किया नहीं किया ये तो पहली बर वन आए तो map में check कर लेंगे वो है ना मैप में वन है क्या नहीं है वन मतलब वन अभी नया नया है तो चलो ठीक है वन को वेक्टर में अड़ कर लेते हैं 1 तो मैणेस वन करो 0 आजागा और सही बात भी है वन का इंडेक्स अभी 0 है चलो बहुत बढ़ी है अब आते हैं रिमूफ टू में तो रिमूफ टू पहले तो मैप में देख लेते हैं क्या यह क्या तू प्रेजंट है भी कि नहीं नहीं है तो नहीं है तो हम रिटर्न फॉल् नहीं है तो मतलब नया नया चलो two को insert करते है ठीक है two को vector में पहले डाल दिया push back करके ठीक है और map में two को डाल देते है two का index क्या है भई अभी व्येक्टर का साइस क्या है दो है ना तो two minus one that is one सही बात भी है two का index one है correct और हमने true return कर दिया क्योंकि हमने इलमेंट को इंसर्ट कर दिया, get random, get random बहुत सिंपल से है, मैंने क्या बोला था, एक इंडेक्स निकाल लेंगे, random index, कैसे निकाल लेंगे, random, percentile, vector का size, vector का size क्या है, 2 है, तो क्या आएगा, या तो 0 आएगा, या तो 1 आएगा, ठीक है, तो जो भी index आ गया, तो 0 को भेज है, ठीक है, simple, get random तो simple हो गया, काफी, ठीक है, get random हो गया हमारा, अब फिर आते है, remove 1 पे, ठीक है, remove 1, पहले तो map में चेक करता है, क्या 1 प्रेजंट है भी कि नहीं, जो तुम remove करने कह रहे हो, हाँ, map में तो 1 प्रेजंट है, अब देखो, ध्यान देना यहां पर, यहां पर इंडेक्स निकाल लिया, mp of 1, है न, तो index मेरा क्या हो गया, index मेरा हो गया, 0, चलो ठीक है, 0 इंडेक्स में है 1, जिसको मुझे remove करना है, ठीक है, तो 1 को remove करेंगे, तो 1 के जगा किसी को लाना भी तो पड़ेगा, न, 1 के जगा किसी को लाना पड़ेगा, तो मैं क्या करता ह ना एक काम करते हैं वन को रिमूफ करना ना तो वन को लास्ट में भेज देते हैं वन को वेक्टर के एकदम लास्ट में भेज देते हैं और वेक्टर के लास्ट में जो एलेमेंट उसको वन के पास ले आएंगे और क्या मैं क्या बोल रहा हूं कि वन को लास्ट में भेज दो ठीक है और लास्ट में जो इलमेंट उसको पहले स्टोर कर लेता है ठीक है लास्ट एलमेंट जो है इलमेंट इसमें स्टोर कर लिया टू को है ना वेक्टर के बैक वेक्टर डॉट बैक करोगे तो लास्ट मिल जाता है यह ना वेक्टर डॉट बैक ओवन में मिल जाता है ठीक लास्ट इलमें को two store कर लिया ठीक है अब vecter के जो back में है vecter का back जो हाँ पर one को डाल दिया लास्ट इलमें मतलब vecter.back जो last element है उसमें डाल दिया जो value हमें delete करनी है वन को डाल दिया और क्या तो देखरो यहाँ यह 2 हटके, यहां पर 1 हो गया. थीक है? अब 1 का जो index है, 0 था ना, वहाँ पर last element को डालना पड़ेगा. यह 2 को हमने store कर लिया था ना, तो यहां पर क्या करेंगे? vector of, जो index है, जहां पर 1 था पहले, वहाँ पर अब last element को डाल देंगे हैं ना, क्योंकि last element के जगह हमने 1 डाल दिया है तो यहां पर आजाएगा 2 यह clear है अब देखो अब आराम से हम last element को पॉप कर सकते हैं यहने कि vector.pop underscore back यह भी open operation होता है ठीक है अब आपको map को भी अपडेट करना पड़ेगा है ना तो map को अपडेट करना कैसे सबसे पहले तो 1 को remove कर लोगे तो MP.erase कर लिया ठीक है और 2 का index भी update कर लोगे तो 2 का index अब क्या हो जाएगा MP of last element क्या हो जाएगा idx ना है ना यह idx हो जाएगा ना तो यहां पर हमने 0 डाल दिया तो अभी हमने क्या किया पहले तो erase कर लिया जिसको हमें remove करना था वन को erase कर लिया और MP जो last में जो element था पहले यह ना उसका index change कर दिया that is idx कर दिया तो काफी simple था map के मदद से आपको index मिल गया आपको जैसे index मिला आप अब राजा हो अब कुछ भी कर सकते हो आपको index मिल चुका है तो हमने रिमूव भी कर दिया वन को ठीक है अब आते इंसर्ट टू पे तो पहले तो देख लेते मैप में अलड़ी 2 है क्या? येस मैप में अलड़ी 2 है तो अंसर फॉल्स होगा है ना हम फॉल्स रिटर्न कर देंगा यह से फिर है get random get random क्या होता था? क्या होता था? n random percentile n है ना तो random percentile n की value अभी 1 है ना वन ही है तो कहा से कहा के वीच वैलियो आएगी, 0 ही आएगा, है ना, यही एक element भी है, तो हम 2 रेटर्न कर देंगे, है ना, तो हमारा 2 रेटर्न हो जाएगा, ठीक है, simple सा था, जो अभी बता है, बिल्कुल भाई, कोड में उतार देंगे, एक वेक्टर लेंगे, एक मैप लेंगे, है ना, इंसर्ट कर करने से पहले, चेक कर लेंगे, वो मैप में प्रेजेंट अगर है, तो रेटर्न फॉल्स कर दो, नहीं है, तो भाई, वेक्टर में डाल दो, और उसको मैप में भी, उसका इंडेक्स अपडेट कर दो, ठीक है, गेट रैंडम आपको समझ में आ गया, simple है, रिमूवल में इत आए लासट वाले ःेलVideoन को आपको रिमूव कर्ना है, उस Elment को लास्ट में भेज दो, अच वहां भेज दो, जहां पर वो element था जिसको आपको रिमूव करना है, जहां पर में यहां पर किया, यह ना, लास्ट उलेमेंट को स्टोर किर रिए, egg variable में, अरर लास्ट में डाल आल दिया जिस element को remove करना यहां पर देखू है ना फिर जहां पर मेरा वह element था जिसको remove करना वहां पर हमने last element को डौल लए वोई यह स्वाप कर दिया एक तरह से है ना और फिर vector.popblack उत्वलासल लासल में नियातकर हमने डाल दिया उसको जिसको हमेंigos करना तो फिर हटा दिया उसको वेक्टर से और मैप से इसको हमने यहां पर अपडेट कर लियाए तो देख वहिए है जो स्टोरी आपके दिमाग में अगर आ गया ना तो आप उसको लिगाता तो चलो इसका गॉर hinaus कर लेते तो question तो समझ में आई गया होगा ज्यादा इसमें कुछ है नहीं ठीक है तो आते हैं implementation पर ठीक है अगर not equal to MP dot end मतलब वो present है map में तो भाई return false कर दो क्यों इंसर्ट करें और अगर ऐसा नहीं है तो चलो इंसर्ट करते हैं तो पहले क्या इंसर्ट करते थे पहले वेक्टर में डालते थे उसको है ना बल को डाल दिया वेक्टर में और मैल्यठ में उसका इंडेक्टर ठीक है और हम राईंडेन के data करें क्यूंकि हमने किलमें इंसर्ट कर दिया तीक है अब आते हैं get random है removal में लास्ट में आएंगे ठीक है get random में simple था एक index निकालते थे random index निकालते हैं ठीक है कैसे निकालते थे random percentile vector.size निकाल ले थे इंटर इकल टू vector.size है ना random modulo n तो यह क्या देता है 0 से लेकर n-1 तक के आपको elements दे देगा ठीक है जो कि हमारे index है vector का है ना 0 से न-1 ही तो index होता है तो simply एक random index वाले element भेज़ देंगे vector of कि यह random index का कोई जो element का उसको भेज़ देंगे that's it ठीक है अब आते है रिमूबल पर तो रिमूबल पर तो सबसे पहले चेक करेंगी भाई वो होना भी तो चाहिए ना आपके data structure में अगर वो आपके map में है नहीं data structure में है नहीं तो return false पर दो उसको अब अगर मालो है तो रिमूब कैसे करेंगे सबसे पहले तो इंडेक्स ओर कर लो जैना जिसको आपको रिमूब करना है जिस element को आपको रिमूब करना है उसका index access कर लिया एना access the index which we have to remove जैना उस index को access कर लिया जिसमें वो element present है जिसे हमें रिमूब करना है ठीक है अब मैंने क्या बलता है इस element को last में भेज देंगे वेक्टर के back में भेज देंगे है ना ताकि वहां से अराम से रिमूब कर सके लिकिन उससे पहले यह वेक्टर के back में जो अल्रडी present हो उसको store तो कर लो उसको last element नामके वेरेबल में store कर लो यह ना ले आए वेक्टर अफ इंडेक्स में ठीक है अब अब मैप में भी चेंज करना पड़ेगा ना इस element का तो mp of last element का map में चेंज करना पड़ेगा इंडेक्स वो क्या हो चुका है idx हो चुका है यहां तक ठीक है हमने मैप में कर दिया अब रिमूबल का काम करता है तो वेक्टर के बैक में हमने भेज दिया था याद करो जिसको रिमूफ करना था तो रेक्टर डॉट पॉप बैक कर दो ठीक है और एंपी मैप से भी उसको अटा दो उस वैल्यू को है ना मैंपी टॉट इरेज ठीक है और रिटर्न कर दो कि हमने रिमूफ कर दिया है देखरो जो स्टूरी था बिल्कुल वही तो होता रहा है है ना बस में दिमाग यही था कि आपको मैप भी यूस करना था क्योंकि आपको कमी क्या थी आपकी आपको इंडेक्स नहीं मेल रहा था राइट तो इसको सब्मिट करके देखते हैं एरेज वायल का स्पेलिंग रोंग है लेट्स ट्राइन आओ ग्रेट लेट लेट्स ट्राइट सब्मिट अंचेक इपर वेबल तो पास अल देट्स केसे ग्रेट वी अप्रोच पर आते हो इसके बाद धीरे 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 हमने हमें रेक्वार्मेंट पता चलिया अच्छा इंडेक्स भी चाहिए था तो अमने मैप यूज करा यह पाथ आपको फॉलो करना है किसी भी ऐसे वीडियो को मत देखो यूट्यूब में या ट्यूट्यूरियल को मत देखो जो डाइरेक्ट आपको सलुशन बताए यूशुट भी एबल तो अंडेस्टैंड कि अच्छा इस सलुशन में मैं आया कैसे क्या कमी थी जिसकी वैसे मुझे मैप को लाना पड़ा अच्छा इस वरी इंपरत यूब यूट यू लग्यू थी वैसे यू थी जग ऑन नेग्स वीडियो थैंक यू